Hello friends, स्वागत है आपका अपने channel hashtag creative arti porwal में। दोस्तों, मैं हूं आरती और आज मैं नीट स्टूडेंट्स के लिए बेहद बहुत बड़ी खुशखबरी लाई हूं। दोस्तों, आज मैं ऐसे स्टेट की बात करूंगी जहां के हाई कोर्ट ने नीट स्टूडेंट्स को फीस में कुछ राहत दी है। जी हाँ दोस्तों, और ऐसे कई स्टेट हैं जहां पर भी उसने फ़ीस के कुछ बॉन्ड में आ, कुछ कंसेशन दिया है, राहत दे दी है छात्रों को। तो दोस्तों, मैं आपको पूरी न्यूज़ बताऊंगी, लेकिन उसके पहले अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए और उसके आगे जो बेल आइकन का बटन है उसे भी प्रेस कर दीजिए ताकि सारी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक और शेयर भी करिएगा। तो चलिए दोस्तों, आपको बताते हैं। दोस्तों, हम बात करेंगे आज राजस्थान की। जी हाँ दोस्तों, Jodhpur Rajasthan high court on restrained private medical college from demanding bank guarantee from MBBS students but accorded the liberty to obtain bonds. जी हाँ दोस्तों, राजस्थान के हाई कोर्ट ने एक डिसीजन लिया है कि जो प्राइवेट मेडिकल कॉलेज हैं उनको जो डिमांड डिमांड करते थे बैंक गारंटी के लिए एमबीबीएस स्टूडेंट के लिए, वो अब उनको नहीं देनी पड़ेगी। दोस्तों, आपको बता दूं कि राजस्थान या जोधपुर में और ऐसे कई स्टेट हैं जहां पर ये रूल है कि जब बच्चे का एमबीबीएस में एडमिशन होता है तो उसको एक साल की जो एडमिशन फ़ीस देनी पड़ती है, उसके साथ ही साढ़े तीन साल के लिए उनको जो है एक बॉन्ड बना के देना पड़ता है, सिक्योरिटी बॉन्ड बैंक गारंटी के रूप में। वो अब उन छात्रों को नहीं देना पड़ेगा। और वह मैं पूरी न्यूज़ बताती हूँ। और division bench of justice Sangeet Lodha and Justice Rameshwar Vyas stayed the demand of bank guarantee while allowing a petition by uh, Deepesh Singh Beniwal, who is in petition termed in unjustified and unwarranted burden on parents considering the huge amount. जी हाँ दोस्तों, इससे पेरेंट्स को एक ह्यूज अमाउंट का बर्डन रहता था। एक तो वो फीस भी देते थे, साथ में बैंक गारंटी के रूप में बहुत सारी उनको धनराशि देनी पड़ती थी। Students are suppose to deposit one year's fee during admission, but they were also supposed to furnish bank guarantee for the fee of remaining three and a half years of the course, and the amount of this guarantee was a, uh, supposed as 50 lakh rupees. दोस्तों, एक साल की फीस देने के बाद भी उनको साढ़े तीन साल की बैंक गारंटी के रूप में पचास लाख रुपए देने पड़ते थे, जो सरकार की तरफ से अब उनको राहत हो गई है, नहीं देने पड़ेंगे।
और इसके अलावा he argued that colleges were trying to secure them on mere assumption that they would suffer financial loss on account of any student quit the course midway leaving the seat vacant. Actually जो स्टूडेंट, बहुत से स्टूडेंट ऐसे होते थे जो बीच में ही कोर्स छोड़कर चले जाते थे तो वो सीट वैकेंट हो जाती थी। तो इसके उपलक्ष्य में भी सरकार ने एक रूल बनाया है। Hearing the arguments the court re restrained the colleges from seeking bank guarantee until next order but allowed them to accept bonds from students towards the fee for three and a half years instead of bank guarantee. तो सरकार ने कहा है कि उस बैंक गारंटी के बजाय आप उनसे फीस ले लीजिए उस साढ़े तीन साल की, वो ज़्यादा अच्छा है। It is made clear that the students admitted to the course shall be under the obligation to deposit the full fee of first year as stipulated, but shall be provisionally exempted from furnishing the bank guarantee for remaining three and a half years subject to outcome of present right petition, stay petition, the order started. तो दोस्तों ये ऑर्डर स्टेटेड हो गया, ये ऑर्डर हो गया है कि अब कोई भी कॉलेज किसी भी प्रकार की बैंक गारंटी नहीं लेगा, उसके अलावा फीस ले सकता है, ठीक है। तो फीस डिपॉजिट कर सकते हैं, फुल आप फर्स्ट ईयर की भी लीजिए चाहे साढ़े तीन साल की लीजिए, लेकिन उनको बैंक गारंटी के रूप में जो पचास लाख रुपए लिए जाते थे वो अब नहीं देने होंगे। तो दोस्तों ये एम, उन छात्रों के लिए बेहद अच्छी न्यूज़ है जिनको एम बी बी एस में एडमिशन पाने के लिए काफ़ी अच्छी तगड़ी धनराशि देनी पड़ती थी और उनके पेरेंट्स पे भी बर्डन रहता था, तो उनको ये नहीं देना पड़ेगा। ये सरकार का जो ऑर्डर हो गया है। तो दोस्तों ये बहुत अच्छी न्यूज़ है नीट स्टूडेंट्स के लिए। अगर आपको ये न्यूज़ अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा। Thank you.